दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हम वन और वन्य जीवों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है दोस्तों, भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का क्षेत्रफल कितना है? तो दोस्तों ये जो प्रश्न है काफ़ी पुराना है, लेकिन इसमें जो नवीनतम डेटा है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021, इसके आधार पर आप देखेंगे भारत में कुल 21.71 प्रतिशत यानी सात लाख तेरह हज़ार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वनों का विस्तार है। तो यहाँ पर जो भी डेटा होगा इसमें वो करेंट डेटा के आधार पर प्रश्न बनेगा। तो याद रखिएगा भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 यानी I S F R 2017 के अनुसार भारत के कुल क्षेत्रफल में इक्कीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत यानी सात लाख आठ हज़ार दो सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वनों का विस्तार था। और देहरादून स्थित भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग प्रत्येक दो वर्ष पर उपग्रह चित्रण के माध्यम से वन स्थिति रिपोर्ट यानी the state of forest report जारी करता है। I S F R 2021 के अनुसार भारत के कुल इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत यानी सात लाख तेरह हज़ार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वनों का विस्तार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, India state of forest report 2017 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशतांश वनों के अंतर्गत आता था? तो उत्तर है इक्कीस दशमलव चार पाँच चार प्रतिशत। ये I S F R 2017 के आंकड़ों के अनुसार था। अगला प्रश्न है 2015 में निम्नलिखित राज्यों में किसके भौगोलिक क्षेत्रफल का सबसे अधिक प्रतिशतांश वनों के अंतर्गत था? तो आप जान लीजिए सही उत्तर मिजोरम हो जाएगा। दोस्तों भारत, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2015 के अनुसार राज्यों के भौगोलिक क्षेत्रफल के अंतर्गत वनों का सबसे अधिक प्रतिशत अंश वाला जो राज्य था वो मिजोरम था। और आप जान लीजिए जो नवीनतम आंकड़े हैं I S F R 2021, इसके अनुसार जो है सबसे अधिक वन क्षेत्रफल वाला जो प्रतिशतता वाला राज्य है वो मिजोरम है, चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। अरुणाचल प्रदेश दूसरे स्थान पर उन्यासी दशमलव तीन तीन प्रतिशत। इसके अलावा आप देखिए दोस्तों मेघालय तीसरे स्थान पर छिहत्तर प्रतिशत और नागालैंड में तिहत्तर दशमलव नौ शून्य प्रतिशत वन क्षेत्रों का विस्तार पाया जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जारी किए गए Indian state of forest report 2015 के अनुसार भारत के पूरे भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्र वनों और पेड़ों से आच्छादित था? तो ये प्रश्न जो है ये आपका पुराना है दोस्तों। चौबीस दशमलव एक छः प्रतिशत जो क्षेत्र था I S F R 2015 के अनुसार लेकिन आप देखिए जो 2021 की रिपोर्ट है, इसको ज़रूर आप याद रखिएगा कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश के 21.71 प्रतिशत भाग पर वनावरण और 2.91 प्रतिशत भाग पर वृक्षावरण कुल 24.62 प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, India state of forest report 2017 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वनाच्छादित था? तो अब पुराने आंकड़ों को छोड़ दीजिए, वर्तमान में याद रखिएगा इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत जो है I S F R 2021 के अनुसार ये वनों का जो है प्रतिशत क्षेत्रफल है। अगला प्रश्न है दोस्तों, फरवरी 2018 में जारी भारत में वनों की स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत का कितना प्रतिशत भाग वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो ये दोस्तों 12 फरवरी 2018 को 15वीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट जारी की गई थी। I S F R 2017 के अनुसार देश में कुल वनावरण सत्तर दशमलव आठ तीन मिलियन हेक्टेयर है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत था। लेकिन नवीनतम आंकड़े जो I S F R 2021 में है, देश में कुल वनावरण और वृक्षावरण आठ लाख नौ हज़ार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पिछले वन स्थिति रिपोर्ट के बारे में पूछा गया है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजाति जिलों की संख्या सबसे अधिक है? नागालैंड, मेघालय, मिजोरम और मणिपुर। तो सही उत्तर है नागालैंड। दोस्तों, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार जो है नागालैंड में 11 जनजाति जिले, मेघालय में 7, मिजोरम में 8 और मणिपुर में 9 हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतवर्ष में कितना भूभाग जंगल है आपको बताना है। तो जो नए आंकड़े हैं उसके आधार पर आप देखिए दोस्तों कि I F I S F R 2021 के अनुसार वनावरण जो है इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत, इसको रट लीजिए, और वृक्षावरण दो दशमलव नौ एक प्रतिशत है और कुल भाग पर वृक्षावरण ये चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत जो है ये 2019 के आंकड़ों के अनुसार था। लेकिन जो I S F R 2021 के अनुसार वनावरण इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत और वृक्षावरण दो दशमलव नौ एक प्रतिशत भाग पर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उपग्रह सर्वेक्षण से एकत्रित आंकड़ों के अनुसार भारत के क्षेत्रफल पर कितना प्रतिशत भाग वनों से ढका हुआ है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर जो है वो आप जान लीजिए कि उपग्रह सर्वेक्षण से एकत्रित आंकड़ों के अनुसार भारत के क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत भाग वनों से ढका हुआ है।
हमारे देश के निम्नलिखित राज्यों में किस देश में वन का सर्वाधिक क्षेत्र पाया जाता है? केरल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या राजस्थान? तो सही उत्तर है मध्य प्रदेश में। दोस्तों, वर्तमान में वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार उपग्रह आधारित आंकड़ों के आधार पर भारत में जो राज्यों के वन क्षेत्र हैं उनको देखिए। मध्य प्रदेश में सतहत्तर हज़ार चार सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर, राजस्थान में सोलह हज़ार छः सौ पचपन वर्ग किलोमीटर, केरल में इक्कीस हज़ार दो सौ तिरपन वर्ग किलोमीटर और उत्तर प्रदेश में चौदह हज़ार आठ सौ चौदह वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वनों का विस्तार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आप जान लीजिए निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत पाया जाता है? देखिए, हिमाचल प्रदेश, असम, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। तो सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। अपना पूर्वोत्तर का स्टेट अरुणाचल प्रदेश दोस्तों, आप जान लीजिए यहाँ पर वन क्षेत्र बहुत अधिक है और अरुणाचल प्रदेश में छाछठ हज़ार चार सौ तेईस वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र है। सबसे अधिक वन क्षेत्र का विस्तार मध्य प्रदेश में है, सतहत्तर हज़ार चार सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर। और तीसरे स्थान पर छत्तीसगढ़ है राज्यों में, यहाँ पर देखिए पचपन हज़ार सात सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर, उड़ीसा में बावन हज़ार एक सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर और महाराष्ट्र में पचास हज़ार सात सौ अंठानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वनों का विस्तार है। अगला प्रश्न है, भारत का वो कौन सा राज्य है जिसका वनाच्छादित क्षेत्रफल सर्वाधिक है? आपको बताना है। तो ये राज्य है मध्य प्रदेश, जहाँ पर सर्वाधिक क्षेत्रफल पर वन पाए जाते हैं। भारत के किस राज्य में उसके क्षेत्र का अधिकतम प्रतिशत क्षेत्र वनाच्छादित है? तो प्रतिशतता के आधार पर देखना है, तो सही उत्तर मिजोरम हो जाएगा। दोस्तों 2021 के आंकड़ों के अनुसार मिजोरम में चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत, अरुणाचल प्रदेश में उन्यासी दशमलव तीन तीन, नागालैंड में तिहत्तर दशमलव नौ शून्य और मेघालय में छिहत्तर प्रतिशत भाग पर वनों का विस्तार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय वन सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है? तो सही उत्तर है मिजोरम। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के संदर्भ में वनों का उच्चतम प्रतिशत कहाँ पर मिलता है? आपको बताना है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा या मिजोरम में? तो सही उत्तर इसका मिजोरम हो जाएगा। दोस्तों, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2017 के अनुसार भारत के राज्यों के क्षेत्रफल में सर्वाधिक वनावरण प्रतिशतता वाला राज्य मिजोरम है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर का स्थान आता है और आईएसएफआर 2021 के अनुसार भी सर्वाधिक वनावरण प्रतिशतता वाला राज्य मिजोरम है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारत के राज्यों में से कौन सा राज्य सर्वाधिक वनाच्छादित है? मिजोरम, असम, गुजरात या नागालैंड? तो सही उत्तर है मिजोरम।
अगला प्रश्न है, प्रतिशत अधिकतम वन क्षेत्र कौन सा है? तो ये मिजोरम में सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र पर हैं। अगला प्रश्न है, भारत में अति सघन वनों का विस्तार क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? देखिए, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा। तो सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश में। दोस्तों, आप जान लीजिए कि अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्रफल अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है और यहाँ पर आप देखिए, अरुणाचल प्रदेश में अति सघन वन I S F R 2021 के अनुसार इक्कीस हज़ार अट्ठावन वर्ग किलोमीटर, मध्य प्रदेश में अति सघन वनों के अंतर्गत छः हज़ार छः सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर, महाराष्ट्र में आठ हज़ार सात सौ चौंतीस और ओडिशा में सात हज़ार दो सौ तेरह वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल ये अति सघन वनों के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से भारत में किस राज्य या संघीय क्षेत्र के भौगोलिक क्षेत्रफल का अधिकतम भाग वनाच्छादित है? आपको बताना है त्रिपुरा, अंडमान निकोबार, नागालैंड या मिजोरम। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा मिजोरम। दोस्तों, आप जान लीजिए I S F R 2021 के अनुसार भारत के अधिकतम प्रतिशत वनाच्छादित क्षेत्र की दृष्टि से पाँच राज्य और संघीय राज्य हैं। इनमें लक्षद्वीप नब्बे दशमलव तीन तीन प्रतिशत, मिजोरम चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत, अंडमान निकोबार द्वीप समूह इक्यासी दशमलव सात पाँच प्रतिशत, अरुणाचल प्रदेश उन्यासी दशमलव तीन तीन और मेघालय छिहत्तर प्रतिशत जो है वनाच्छादन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, India state of forest report 2021 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य ने पिछले दो वर्षों में वन क्षेत्र में अधिकतम वृद्धि दर्ज की है? तो सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश ने। दोस्तों, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार 2019 की तुलना में 2021 में वनावरण में वृद्धि की दृष्टि से शीर्ष तीन राज्य आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और ओडिशा हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं, बिल्कुल सही है। अरुणाचल प्रदेश में सर्वाधिक घना वन क्षेत्र है, ये भी सही है। नागालैंड भारत का सर्वाधिक वनाच्छादित राज्य है, ये आपका सही नहीं है। और हरियाणा जो है भारत का सबसे कम वनाच्छादित राज्य है। तो दोस्तों, वर्तमान के जो आंकड़े हैं भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के, उसके अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं, अरुणाचल प्रदेश में सर्वाधिक अति सघन वन क्षेत्र हैं और भारत का सर्वाधिक वनाच्छादित राज्य मिजोरम है, न कि नागालैंड। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम वनाच्छादित राज्य हरियाणा है, जबकि प्रतिशतता के संदर्भ में भी सबसे कम वनाच्छादित राज्य हरियाणा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वृक्षा वृक्षाच्छादित क्षेत्र सर्वाधिक है, पूर्वी दक्कन में, उत्तरी मैदान में, पश्चिमी तट में या पूर्वी तट में? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? पूर्वी दक्कन में। दोस्तों, आप जान लीजिए कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार जो सर्वाधिक वृक्षावरण जो है इसमें पूर्वी दक्कन का क्षेत्र है। मध्य उच्च भूमियाँ सर्वाधिक क्षेत्रफल पर, जबकि पूर्वी दक्कन दूसरे स्थान पर है।
अगला प्रश्न है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में सघन वनावरण का प्रतिशत कितना है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों अति सघन वन का प्रतिशत तीन दशमलव शून्य चार और मध्यम सघन वन का नौ दशमलव तीन तीन है। तो ये लगभग कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा लगभग बारह प्रतिशत। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में सघन वनावरण का प्रतिशत लगभग बारह प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्न में से किस एक जिले में बहुत घना जंगल क्षेत्रफल जो है न्यूनतम मात्रा में है? तो सही उत्तर हो जाएगा अलवर में। दोस्तों अलवर में जो है वेरी डेंस फॉरेस्ट क्षेत्रफल बहुत कम है, केवल उनसठ वर्ग किलोमीटर। जयपुर में बारह वर्ग किलोमीटर, जैसलमेर में तीन दशमलव नौ तीन वर्ग किलोमीटर और जोधपुर में शून्य वर्ग किलोमीटर। तो दोस्तों बहुत घना क्षेत्रफल जो है राजस्थान में कहाँ पर न्यूनतम है? तो सही उत्तर यहाँ पर जो है अलवर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण, राष्ट्रीय सुदूर संवेदन अभिकरण के अनुसार निम्न में से किस राज्य में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग देहरादून द्वारा जो आंकड़े निकाले जाते हैं वन स्थिति रिपोर्ट के, उसमें I S F R 2021 के अनुसार अरुणाचल प्रदेश का क्रमशः उन्यासी दशमलव नौ छः प्रतिशत, वर्तमान में उन्यासी दशमलव तीन तीन प्रतिशत भाग वनाच्छादित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग 20 प्रतिशत क्षेत्र वन के रूप में है। कुल वन क्षेत्र में लगभग 40 प्रतिशत सघन वन क्षेत्र है। और दूसरा है कि राष्ट्रीय वन कार्यक्रम का उद्देश्य भारत के एक तिहाई क्षेत्रफल को वृक्षों से ढकना है। तो इसमें केवल दो आपका सही है, पहला कथन सही नहीं है। और आप देख लीजिए दोस्तों, भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो पहला कथन है कि भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग 20 प्रतिशत क्षेत्र वन के रूप में है, तो ये सही नहीं है, ये आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि अभी तक जो आंकड़े हैं उसमें 21 प्रतिशत से अधिक क्षेत्रफल जो है ये वन के रूप में है। I S F R 2021 के अनुसार इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत क्षेत्र वनाच्छादित है और राष्ट्रीय वन कार्यक्रम का उद्देश्य भारत के एक तिहाई क्षेत्र यानी 33 प्रतिशत क्षेत्र को वनों से ढकना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्य समूहों में किसमें कुल वन कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के पचहत्तर प्रतिशत से अधिक क्षेत्रफल पर वनाच्छादित हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और नागालैंड।
दोस्तों, यहाँ पर आप जान लीजिए कि पचहत्तर प्रतिशत से अधिक वनाच्छादन वाले जो राज्य हैं उसमें नागालैंड वर्तमान में तिहत्तर दशमलव नौ शून्य, अरुणाचल प्रदेश उन्यासी दशमलव तीन तीन, मणिपुर चौहत्तर दशमलव चार तीन प्रतिशत, मेघालय छिहत्तर प्रतिशत और तो ये पचहत्तर प्रतिशत से अधिक, तो ये वर्तमान में पचहत्तर प्रतिशत से अधिक वाले जो ज़िले हैं उसमें आप देख लीजिए मेघालय है और अरुणाचल प्रदेश है। यहाँ पर पचहत्तर प्रतिशत से अधिक वनाच्छादन वाला जो है राज्य हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य का 80 प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वनाच्छादित है? अरुणाचल प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल। तो सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में अस्सी दशमलव आठ तीन प्रतिशत पहले वनाच्छादन था। 2021 के जो आंकड़े हैं इसके अनुसार लक्षद्वीप, मिजोरम और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यहाँ पर आप देखिए लक्षद्वीप, मिजोरम और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तो मिजोरम राज्य है, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह का 80 प्रतिशत से अधिक क्षेत्र वनाच्छादित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, India state of forest report 2021 के अनुसार कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्र का 33 प्रतिशत से अधिक क्षेत्रफल वन द्वारा आच्छादित है? तो सही उत्तर हो जाएगा ये हैं आपके सत्रह राज्य। दोस्तों 13 जनवरी 2022 को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा सत्रहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 जारी की गई और इस रिपोर्ट के अनुसार देश के सत्रह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का 33 प्रतिशत से अधिक भौगोलिक क्षेत्र वनाच्छादित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में मैंग्रोव का दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन है अंडमान निकोबार तट के सहारे, आंध्र तट के सहारे, गुजरात तट के सहारे या उड़ीसा तट के सहारे। तो सही उत्तर है मैंग्रोव का दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र जो है वो गुजरात तट के सहारे पाया जाता है। दोस्तों आप जान लीजिए भारत में सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित राज्य जो है वो पहले स्थान पर पश्चिम बंगाल है, दूसरे पर गुजरात, तीसरे पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह, चौथे पर आंध्र प्रदेश है। दोस्तों मैंग्रोव वनस्पतियों का विकास अधिकांशतः तटों के सहारे खारे पानी में होता है। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों में उचित चयन को भरिए। 2011 में उत्तर प्रदेश का अभिलिखित या रिकॉर्डेड वन क्षेत्रफल अपने कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना था? तो 2011 में ये सात प्रतिशत था। और आप जान लीजिए वर्तमान में अगर जो हम 2021 की बात करें तो 2021 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में अभिलिखित वन क्षेत्र सत्रह हज़ार तीन सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर है, जो इसके भौगोलिक क्षेत्रफल का सेवन पॉइंट टू टू प्रतिशत है। तो याद रखिएगा वर्तमान में उत्तर प्रदेश के अभिलिखित जो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया है ये इसके कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 7.22 प्रतिशत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देख लीजिए, भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके वनाच्छादन यानी कुल क्षेत्रफल के संदर्भ में वन क्षेत्र का प्रतिशत के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं इसमें 2021 के आंकड़ों के अनुसार दोस्तों मणिपुर में चौहत्तर दशमलव तीन चार प्रतिशत, उड़ीसा में तैंतीस दशमलव पाँच शून्य और महाराष्ट्र में सोलह दशमलव पाँच एक और हरियाणा में तीन दशमलव छः तीन। तो मणिपुर, उड़ीसा, महाराष्ट्र, हरियाणा, मणिपुर, उड़ीसा, महाराष्ट्र और हरियाणा ये जो राज्य हैं इनका जो सही क्रम होगा इस तरह से हो जाएगा आपका मणिपुर, उड़ीसा, महाराष्ट्र और हरियाणा। तो यहाँ पर मणिपुर सबसे पहले, फिर उड़ीसा, फिर महाराष्ट्र और सबसे लास्ट में हरियाणा, यानी तीन चार दो एक। तो तीन चार दो एक ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके वनों के क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। तो आप 2021 के आंकड़े जब आप देखेंगे आंध्र प्रदेश, अरुणाचल, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में, तो आप देख सकते हैं दोस्तों आंध्र प्रदेश में जो है, आंध्र प्रदेश दोस्तों अभिलिखित क्षेत्रफल में सत्ताईस सैंतीस हज़ार दो सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर, छत्तीसगढ़ में उनसठ हज़ार आठ सौ सोलह वर्ग किलोमीटर, उड़ीसा में इकसठ हज़ार दो सौ चार वर्ग किलोमीटर और अरुणाचल प्रदेश में इक्यावन हज़ार पाँच सौ चालीस वर्ग किलोमीटर जो है ये जो है वनों का वनों का राज्यों में अभिलिखित वन क्षेत्र है। तो यहाँ पर सबसे अधिक ओडिशा हो जाएगा, दूसरे स्थान पर छत्तीसगढ़, तीसरे पर अरुणाचल प्रदेश और चौथे पर आंध्र प्रदेश हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, झारखंड में प्रति व्यक्ति वन और पेड़ों का आच्छादन कितना है? तो सही उत्तर है दशमलव शून्य आठ हेक्टेयर। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार झारखंड राज्य में कुल वनावरण और वृक्षावरण क्षेत्र दो सौ पैंसठ दशमलव आठ आठ वर्ग किलोमीटर है, जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तैंतीस दशमलव छः प्रतिशत, तीन छः प्रतिशत है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अब आइए आईयूसीएन और विभिन्न संकटापन्न जातियों के बारे में जान लेते हैं, ये महत्वपूर्ण है। भारत की सबसे बड़ी मछली कौन सी है आपको बताना है। Stone fish, whale shark, marlin या हिल्सा। तो सही उत्तर है व्हेल शार्क। व्हेल शार्क भारत की ही नहीं पूरे विश्व की सबसे बड़ी मछली है। ये 50 फीट तक लंबी हो सकती है। व्हेल शार्क ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के तट पर प्रवास करती है, किंतु प्रत्येक वर्ष मार्च से मई के दौरान बड़ी संख्या में व्हेल शार्क भारत के गुजरात तट पर आती हैं और ये समय व्हेल शार्क की गर्भावधि है। गुजरात तट पर आने वाली इन व्हेल शार्कों की सुरक्षा के लिए 2004 में एक कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था।
अगला प्रश्न है, गैवियलिस यानी घड़ियाल बहुतायत में पाया जाता है कहाँ पर? गंगा में, गोदावरी में, कृष्णा में और कावेरी में। तो सही उत्तर है गंगा में। दोस्तों, गैवियलिस या घड़ियाल और मगरमच्छ कुल की एक प्रजाति है जो गंगा और इसकी सहायक नदी में पाए जाते हैं। ये बांग्लादेश, भारत और नेपाल में अधिकांश मात्रा में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के निम्न प्राणियों पर विचार करें, मगरमच्छ और हाथी, इसमें से कौन सी संकटापन्न जातियां हैं? तो सही उत्तर है एक और दो दोनों। दोस्तों, आईयूसीएन यानी International Union for Conservation of Nature द्वारा भारत में पाए जाने वाले मगरमच्छों की प्रजातियों को संकटापन्न प्रजाति की सूची में शामिल किया गया था और हाथी भी संकटापन्न जातियों की श्रेणी में है। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पगमार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है किस लिए? तो सही उत्तर है विभिन्न वन्य जंतुओं की जनसंख्या के आकलन के लिए पगमार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है और इस तकनीक में पशुओं के पद चिन्हों की संख्या के आधार पर विभिन्न वन्य जंतुओं की संख्या का आकलन किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, तारा कछुआ, मॉनिटर छिपकली, वामन सुअर और स्पाइडर वानर, इनमें से कौन भारत में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं? तो सही उत्तर है तारा कछुआ, मॉनिटर छिपकली और वामन सुअर, ये भारत में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। स्पाइडर वानर जो हैं वो भारत में नहीं मिलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों जो है भारतीय वन्य प्राणी जातियां और उनके वैज्ञानिक नाम का सुमेलन करना है। इसमें आप देखिए, एशियाई जंगली गधा इक्कस हेमियोनस, इक्कस हेमियोनस जंगली गधा का वैज्ञानिक नाम है। बारह सिंघा का रूसर्वस डुआउसली, तो बारह सिंघा का दो हो जाएगा। चिंकारा का जो वैज्ञानिक नाम है गजेला वेनेटी है, याद रखिएगा। और नील गाय का बोसलाफस टेड्रोकेमेलस। तो ये आपका सही सुमेलन हो जाएगा तीन दो चार और एक। तो यहाँ पर मिलान करिए, तीन दो चार एक, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित भारतीय प्राणी जात पर विचार कीजिए, घड़ियाल, चर्मपीठ कूर्म और अनूप मृग, इनमें से आपको बताना है कौन सा संकटापन्न है। तो सही उत्तर है एक दो और तीन, ये सभी क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखे गए हैं, यानी तीनों ही संकटापन्न श्रेणी के जब ये प्रश्न पूछा गया था तब आते थे, लेकिन वर्तमान में घड़ियाल को अति संकटापन्न श्रेणी में रखा गया है। अगला प्रश्न है, यदि आप घड़ियाल को उनके प्राकृतिक आवास में देखना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना सबसे सही है? तो उत्तर है चंबल नदी में। चंबल नदी में आप घड़ियाल देखना सबसे सही है। घड़ियाल का वैज्ञानिक नाम गेवियलिस गैंगेटिकस है। घड़ियालों की ज़्यादातर संख्या भारत में चंबल नदी और गिरवा नदी में पाई जाती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में पाई जाने वाली नस्ल खाराई ऊँट के बारे में अनूठा क्या है? और ये देखिए, ये समुद्री जल में तीन किलोमीटर तैरने में सक्षम है, बिल्कुल सही है। ये मैंग्रोव की चराई पर जीता है। ये जंगली होता है और पालतू नहीं बनाया जा सकता, ये गलत है। केवल एक और दो आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप जान लीजिए दोस्तों, खराई ऊँट गुजरात में पाए जाते हैं। ये समुद्र जल में तीन किलोमीटर तक तैरने में सक्षम है। ये मैंग्रोव की चराई पर निर्भर हैं और इन ऊँटों को संकटग्रस्त प्रजाति घोषित किया गया है। हाल में ही करनाल, हरियाणा में स्थित National Bureau of Animal Genetic Resources में खाराई ऊँट को भारत में पाई जाने वाली ऊँट की नौवीं प्रजाति के रूप में मान्यता दी है। और आप जान लीजिए, मालधारी समुदाय की आजीविका इन्हीं ऊँटों पर निर्भर करती है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। वन और वन्य जीव से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उसमें इस वीडियो में हमने परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया, जिसमें हमने भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 और आईयूसीएन तथा संरक्षण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। आईयूसीएन और विभिन्न संकटापन्न जातियों के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।